आज की बैग बनाने के लिए हमने ये कॉटन का फैब्रिक लिया और इसके पीछे ये पेपर कैनवास हमने प्रेस करके अटैच किया है। इसके अंदर हम रबर शीट या फोम नहीं यूज़ करेंगे। सेम साइज़ का एक अस्तर का पीस लिया। अस्तर के लिए भी ये कॉटन का फैब्रिक हमने लिया है और इसका मेजरमेंट है 24 इंचेस बाय 13 इंचेस। तेरह इंच बाय चौबीस इंच का एक पीस लिया और ये दो फैब्रिक के पीसेस लिए बेल्ट बनाने के लिए। इसके अंदर भी हमने ये प्रेस करके कैनवास अटैच किया है। चार इंच बाय तेरह इंच के ये दो पीसेस लिए, ये प्रेस किया है हमने और ये सेंटर से फोल्ड किया, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ से एक फोल्ड, यहाँ और यहाँ हम सिलाई करेंगे और ये दोनों बेल्ट बनाएंगे। देखिए ऐसे हमने ये दोनों बेल्ट साइड से सिलाई की। बेल्ट बनाने के बाद ये फैब्रिक हम लेते हैं, अस्तर थोड़ा सा साइड में रखेंगे। देखिए यहाँ हमने सेंटर का मार्क किया, सेंटर से दो इंच एक साइड में, दो इंच एक साइड में, ऐसा यहाँ सेंटर का मार्क किया, दो इंच एक साइड में, दो इंच एक साइड में। ये बेल्ट हमने लिए, बेल्ट हम मार्किंग के बाहर जोड़ेंगे। देखिए ऐसे हमने दोनों बेल्ट जॉइन किए। बेल्ट जोड़ने के बाद ये जो लाइनिंग के लिए कॉटन का फैब्रिक हमने लिया था, दोनों सीधी साइड, ये सीधी साइड है और ये सीधी साइड है, एक के ऊपर एक आएगी, ऐसे रखा। चारों साइड से हम सिलाई करेंगे और इतनी space हम यहाँ छोड़ेंगे, यहाँ तक। देखिए ऐसे हमने चारों साइड से सिलाई की, ये ओपन space है। इससे पहले हम ये कॉर्नर्स कट करेंगे चारों कॉर्नर्स हमने चारों कटिंग किए। इसके बाद यहाँ से ये फैब्रिक सीधी साइड करेंगे। देखिए यहाँ सीधी साइड करने के बाद ये ओपन space है, अंदर की साइड फोल्ड की और इसके ऊपर हम कॉर्नर पर चारों साइड सिलाई करेंगे, कॉर्नर पर सिलाई करेंगे। ये ऐसे सिलाई होने के बाद चारों साइड से हमने सिलाई की। इसके बाद ऐसे फोल्ड किया और यहाँ, यहाँ हमने सेंटर का मार्क किया।
यहाँ हम ऐसे दो तीन जगह पर ऐसे मार्क करेंगे। और ये होने के बाद यहाँ से यहाँ से दो इंच का हम यहाँ मार्क करेंगे। यहाँ कॉर्नर पर करती हूँ क्योंकि हमें उल्टी साइड में भी हमें मार्क करना है। देखिए यहाँ दो इंच का मार्क किया, एक लाइन ड्रॉ करेंगे और ऐसा ही मार्क हम यहाँ करेंगे दो इंच का। ऐसे लाइन ड्रॉ की है और ये हमने देखिए ऐसे यहाँ और यहाँ हमने लाइन ड्रॉ की। इसके बाद ये जो लाइन है इसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे, ऐसे क्लिप लगा देती हूँ और इसके ऊपर कॉर्नर पर हम सिलाई करेंगे। ऐसे ही ये साइड, ये जो मार्क किया था दो इंच का, इसको भी हम ऐसे फोल्ड करेंगे ऐसे, और यहाँ से यहाँ तक हम इसके ऊपर टॉप स्टिच करेंगे। देखिए ऐसे हमने यहाँ और यहाँ टॉप स्टिच किया, ऐसे दोनों साइड में। ये सेंटर का मार्क है। ये हमने पंद्रह इंच की zipper ली और ये zipper हम देखिए ये सीधी साइड है, ये उल्टी साइड है, तो इसको हम ऐसे ये साइड, ये बाहर की साइड है, ये अंदर की साइड है, ऐसे हम फोल्ड करेंगे। और ये साइड, ये जो ये साइड है, इसको हम ऐसे ऐसे लेंगे। देखिए, और ये हमने यहाँ रखा, यहाँ रखा और इसके ऊपर सिलाई करेंगे। एक साइड में सेपरेट करती हूँ, बेल्ट ऊपर, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे, सीधी साइड ऊपर रहेगी। देखिए यहाँ आप देख सकते हैं हमने यहाँ सिलाई की और ऐसे ही फोल्ड किया यहाँ पर, और ये साइड हमने यहाँ तक सिलाई की। तो ये जो सिलाई की थी टॉप स्टिच, उसके नीचे हमने सिलाई की, तो ये zipper ऐसे रहेगी। इसके बाद ये दूसरी साइड देखिए ऐसे की, ऐसे, और ये ऐसे फोल्ड किया।
ये उल्टी साइड है, ये सीधी साइड है। यहाँ दूसरी साइड में ऐसे रखा और इसके ऊपर भी हम सिलाई करेंगे, चाहे तो पिन से जोड़ सकते हैं। देखिए यहाँ ये zipper हमने जॉइन की। यहाँ आप देख सकते हैं सुंदर सा फिनिशिंग से ये साइड हमारी जॉइंट हुई है यहाँ और यहाँ पर। ये होने के बाद हम ऐसे फोल्ड करेंगे जैसे हमने ये स्टार्टिंग में किया था। देखिए ऐसे यहाँ से डेढ़ इंच और यहाँ से डेढ़ इंच और इसके ऊपर हम यहाँ से सिलाई करेंगे। यहाँ से यहाँ तक ये ऐसे फोल्ड किया है और यहाँ से यहाँ से यहाँ तक। देखिए यहाँ हमने दोनों साइड से सिलाई की। ये होने के बाद हम इतनी space यहाँ छोड़ी है, इतनी space यहाँ छोड़ी है। ये होने के बाद हम यहाँ से रनर डालेंगे। देखिए हमने यहाँ से रनर डाला। रनर डालने के बाद ये साइड हम ऐसे जोड़ेंगे। देखिए ये 2.5 इंच बाय 2 इंच का ये फैब्रिक का पीस लिया। ये ये 2.5 इंच की साइड है। यहाँ से ऐसे फोल्ड किया एक और यहाँ से एक फोल्ड किया, ऐसे इसके ऊपर सिलाई करेंगे। यहाँ से सिलाई होने के बाद ये फैब्रिक ऐसे ऊपर की साइड में किया। ये फैब्रिक के ऊपर हमने ये पेपर कैनवास प्रेस करके अटैच किया है। एक फोल्ड, दूसरा फोल्ड यहाँ zipper के ऊपर आएगा वैसे रखा, यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे। देखिए ऐसे हमने लॉक किया तो ये बैग हमारी कंप्लीट हो गई। स्मॉल है लेकिन बहुत सुंदर है। ऐसे आप बड़ी, बड़े साइज़ के भी बैग बना सकते हैं। इतना बड़ा इसका बेस बना है। ऐसे जिप से हम बंद करेंगे।